हेलो बच्चों, मैं लेकर आई हूँ स्टैंडर्ड सेवन का Practice set 54। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the daily rainfall for each day of a week in a certain city is given in millimetre. Find the average rainfall during the week 9, 11, 8, 20, 10, 16 and 12। तो यहाँ पे हमें वीक में जो डेली रेनफॉल हुआ है उसका एवरेज निकालना है। सो एवरेज निकालने का फॉर्मूला क्या है? Average equal to sum of daily rainfall for each day of a week. Week में सभी डे पे जो रेनफॉल हुआ है उसकी सम करनी है और उसको नंबर ऑफ डे से डिवाइड करना। तो यहाँ पे मैंने वीक में डेली रेनफॉल की सम की यहाँ पे और उसको नंबर ऑफ डेज से डिवाइड किया। तो वीक में कितने डेज होते हैं? सेवन, सो उससे डिवाइड किया है मैंने। ओके, अभी इसकी सम कितनी आती है? 86, उसको हमें सेवन से डिवाइड करना है। सो आंसर क्या आता है? 12.285। अभी आंसर कैसे आता है वो हम देख लेते हैं। 86 इसको सेवन से डिवाइड करना है। ओके, सो देखो अभी यहाँ पे सेवन वन ज़ा सेवन और सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे भी एट है, मैंने पहले एक डिजिट को डिवाइड किया, सेवन वन ज़ा सेवन। सो यहाँ पे एट में सेवन सब्ट्रैक्ट हो गए, वन रह गए कि नहीं? So one and six sixteen हो गए। सो सिक्सटीन है क्या सेवन के टेबल में? नहीं। सो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ये छोटा नंबर है वो हम डिवाइड कर लेते हैं। सो सिक्सटीन में से फोर्टीन सब्सट्रैक्ट हो गए, कितने रह गए? टू, टू एंड जीरो ट्वेंटी हो गए। अभी यहाँ पे मैं डेसिमल पॉइंट दे देती हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे टू है, टू के बाद मैंने जीरो लिखा है। ओके, अगर हमें जीरो ऐड करना है बाद में तो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट देना होता है, मैंने यहाँ पे डेसिमल पॉइंट दिया। अभी सेवन के टेबल में ट्वेंटी है क्या? नहीं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन ही करना होगा। सो ट्वेंटी में से फोर्टीन सब्सट्रैक्ट हो गए, सिक्स रह गए, सिक्स एंड जीरो मैंने फिर से लिया, सिक्सटी हो गए। अभी सेवन के टेबल में सिक्सटी है क्या? नहीं। सो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, सो सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स सब्सट्रैक्ट हो गए, फोर रह गए। अभी फोर एंड जीरो फोर्टी हो गए। सो सेवन के टेबल में फोर्टी है क्या? नहीं। सो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फोर्टी में से थर्टी फाइव सब्सट्रैक्ट हो गए, फाइव रह गए। अभी हम कैलकुलेट करते गए तो आ-, आगे बहुत ज़्यादा डिजिट आएंगे। हमें कि-, कितने डिजिट चाहिए? सिर्फ डेसिमल पॉइंट के बाद में टू नहीं तो थ्री ही डिजिट चाहिए। यहाँ पे थ्री डिजिट है, हम उसको हम क्या कर लेते हैं, टू डिजिट में कन्वर्ट कर लेते हैं। सो कन्वर्ट कैसे करेंगे? जो ला-, थ्री डिजिट है उसको लिख-, लिखेंगे नहीं और उसके आगे वाला जो डिजिट है उसको हम एक नंबर से बढ़ा देंगे, यानी कि एट की जगह हो जाएगा नाइन। सो यहाँ पे लिखेंगे twelve point twenty nine M M. Okay, therefore average rainfall during the week is twelve point twenty nine M M. Got it? अभी question number second, during the annual function of a school women self help group had set up a snack stall. Their sale every hour were worth rupees nine hundred sixty, rupees eight hundred thirty, rupees nine hundred, eight hundred thirty के बाद nine hundred forty five, rupees eight hundred, rupees eight hundred forty seven, rupees nine hundred seventy respectively. What was the average of the hourly sales? Hourly sale का एवरेज निकालना है। सो हमारा एवरेज का फॉर्मूला क्या है? Average equal to sum of sale of every hour. Every hour में जो सेल हुए उनकी सम करनी है और उसको टोटल नंबर ऑफ हवर से क्या करना है, डिवाइड करना है। सो यहाँ पे हवर में जो सेल हुए उनकी सम की है और उसको सिक्स से डिवाइड किया है। तो सम कितनी आती है? Five thousand three hundred fifty two और उसको मैंने सिक्स से डिवाइड किया। ओके, सिक्स से डिवाइड करने के बाद आंसर आता है eight hundred ninety two rupees. Okay, so divide कैसे किया है देखो, five thousand three hundred fifty two divided by six, six one ज़ा सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। ओके, फिफ्टी थ्री में से फिफ्टी सब्ट्रैक्ट हो गए, फाइव रह गए, five and five fifty five हो गए। अभी सिक्स के टेबल में फिफ्टी फाइव है क्या? नहीं। तो सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर है। सो नाइन ज़ा लिखा है यहाँ पे, फिफ्टी फाइव में से फिफ्टी फोर सब्ट्रैक्ट हो गए, वन रह गया, वन एंड टू ट्वेल्व हो गए, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। सो यहाँ पे आंसर क्या आया है? Average of hourly sale is equal to rupees eight hundred ninety two. Okay, question number three, Annual rainfall in Vidarbha is five year is given below. What is the average rainfall for those five years? nine hundred millimeter, six hundred fifty millimeter, four hundred fifty millimeter, seven hundred thirty three millimeter and four hundred millimeter. Okay, अभी यहाँ पे हमें क्या निकालना है? विदर्भा में जो फाइव ईयर में रेनफॉल हुआ है उसका एवरेज निकालना है। सो एवरेज का फॉर्मूला क्या है? Average equal to sum of rainfall in five year. Five year में जो रेनफॉल हुआ है उसकी सम करनी है और उसको टोटल नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड करना है। ओके, तो मैंने यहाँ पे ईयर फाइव ईयर में जो रेनफॉल हुआ है उसकी सम की है, उसको फाइव से डिवाइड किया तो सम कितनी आती है? Three thousand one hundred thirty three. उसको मैंने फाइव से डिवाइड किया, आंसर आता है six hundred twenty six point six millimetre. Okay, अभी ये सिक्स आया कैसे? तो यहाँ पे मैंने इसको फाइव से डिवाइड करने के बाद देखो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी वन में से थर्टी सब्सट्रैक्ट हो गए, वन रह गया, वन एंड थ्री थर्टीन हो गए, फाइव टू ज़ा टेन, थर्टीन में से टेन सब्सट्रैक्ट हो गए, यहाँ पे टू रह गए, सॉरी थ्री रह गए, three and three thirty three हो गए, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। ओके, थर्टी में थर्टी थ्री में थर्टी सब्सट्रैक्ट हो गए, थ्री रह गए, थ्री एंड जीरो मैंने यहाँ पे लिखा, तो यहाँ पे मैंने डेसिमल पॉइंट भी दिया है, तो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। सो आंसर क्या आया है? Six hundred twenty six point six. तो मैं लास्ट में कैसे लिखूंगी? Average rainfall for five years is equal to six six hundred twenty six point six millimetre. Now question number four, a farmer bought some sacks of animal feed. He weight the weight of the sacks are given below in kilogram. What is the average weight of sacks? forty-nine point eight, forty-nine point seven, forty-nine point five, forty-nine point three, fifty, forty-eight point nine, forty-nine point two, forty-eight point eight. Okay, ये क्या है?
फार्मर ने जो एनिमल फीड के सैक्स लिए उसका वेट दिया है, उसका हमें एवरेज निकालना है। सो एवरेज निकालते टाइम हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं? Average equal to sum of weight of sacks. Sacks का जो वेट दिया है उसकी सम करनी है और उसको टोटल नंबर ऑफ सैक्स से डिवाइड करना है। सो यहाँ पे मैंने सैक्स की वेट की सम की है, उसको 8 से डिवाइड किया है क्योंकि टोटल नंबर ऑफ सैक्स कितने हैं? 8। सो इसकी सम कितनी आती है? 395.2 और उसको मैंने 8 से डिवाइड किया तो हमारा आंसर क्या आता है? 49.4 किलोग्राम। ओके, अभी ये डिवाइड करने, डिवाइड कैसे किया देखो यहाँ पे एट वन ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी नाइन में थर्टी टू सब्ट्रैक्ट हो गए, सेवन रह गए, seven and five seventy five हो गए। अभी 8 के टेबल में 75 है क्या? 75 नहीं, बस 72 उससे छोटा छोटा नंबर है। तो मैं क्या कर देती हूँ, एट नाइन ज़ा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव से एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, सेवेंटी फाइव में से सेवेंटी टू सब्सट्रैक्ट हो गए, कितने रह गए? 3 रह गए, 3 एंड 2 32 हो गए। सो इस यहाँ पे एट फोर ज़ा थर्टी टू और आंसर क्या आता है बाद में रिमेनिंग कितने रहेंगे? 0। आंसर क्या आया है? 49.4। सो हम लास्ट में आंसर कैसे लिखेंगे? Average weight of sacks is equal to 49.4 kilogram. Got it? If you like my video, subscribe my channel and share to your friends. Okay, bye.